नमस्कार, आप सुन रहे हैं News Point Podcast और आज के पॉडकास्ट में बात बाबा साहेब अंबेडकर की। आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस तरह से आज बीजेपी टिकट में जीत की गारंटी दे रही है जब टिकट बांटती है, और वैसे ही आज से तकरीबन छिहत्तर साल पहले congress लगभग अपराजेय थी, यानी कि कोई हरा नहीं सकता था, ऐसा कोई सोच भी नहीं सकता था कि congress को भी हराया जा सकता है। देश में पहले लोकसभा चुनाव उन्नीस सौ बावन में संपन्न हुए और पंडित jawaharlal nehru तब जननायक थे। उस समय देश में jawaharlal nehru की लहर थी और उस चुनाव में जिसे congress पार्टी से टिकट मिल गया उसकी नैया समझ लीजिए पार हो गई। और इस चुनाव में संविधान निर्माता बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी खड़े हुए थे। पहले लोकसभा चुनाव में तब बाबा साहेब अंबेडकर चूंकि शेड्यूल कास्ट फेडरेशन पार्टी से चुनाव लड़े थे, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा। और पहले आम चुनाव के लिए मतदान का काम फरवरी उन्नीस सौ बावन के आखिरी सप्ताह में खत्म हो गया और जब मतगणना हुई तो congress आसानी से चुनाव जीत गई। congress पार्टी को संसद में चार सौ नवासी में से, तब चार सौ नवासी सीटें होती थीं, चार सौ नवासी में से तीन सौ चौंसठ सीटों पर और पूरे देश में तीन हज़ार दो सौ अस्सी विधानसभा सीटों में से दो हज़ार दो सौ सैंतालीस सीटों पर जीत हासिल हुई। पूरे संसदीय चुनाव में congress को कुल मतदाताओं का पैंतालीस फीसदी वोट हासिल हुआ था और इसने चौहत्तर दशमलव चार फीसदी वोटों पर जीत दर्ज की थी, जबकि राज्य विधानसभाओं के लिए हुए चुनाव में इसे कुल मतों का बयालीस दशमलव चार फीसदी हासिल हुआ था और इसने अड़सठ दशमलव छह फीसदी वोटों पर कब्जा जमाया था। लेकिन इस माहौल में भी congress के अट्ठाईस मंत्री चुनाव हार गए थे। लेकिन इस चुनाव में सबसे हैरान कर देने वाला नतीजा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की हार था। उनकी पहचान देश भर में अनुसूचित जातियों के कद्दावर नेता के तौर पर थी, लेकिन बंबई में उनके निर्वाचन क्षेत्र में congress ने तब बाबा साहेब के सामने उनके पीए नारायण एस काजरोलकर को खड़ा कर दिया था और वो भी बैकवर्ड क्लास से ही थे। इसके अलावा कम्युनिस्ट पार्टी और हिंदू महासभा से भी एक एक प्रत्याशी था। नारायण काजरोलकर दूध का कारोबार करने वाले एक नौसिखिए नेता थे, लेकिन नेहरू की लहर इतनी तगड़ी थी कि नारायण पंद्रह हजार वोटों से चुनाव जीत गए। अंबेडकर चौथे स्थान पर रहे और इतिहासकार रामचंद्र गुहा की किताब भारत गांधी के बाद के अनुसार मशहूर मराठी पत्रकार पी के अत्रे ने एक नारा उन दिनों गढ़ा था जो उस वक्त काफी मशहूर हुआ था। कुथे तो घटनाकर अंबेडकर आनी कुथे हा लोनीविक्या काजरोलकर। मराठी में ये नारा था जिसका मतलब है कि कहाँ संविधान के महान निर्माता अंबेडकर और कहाँ नौसिखिया दूध बेचने वाला काजरोलकर। तब हिंदू सभा ने क्या कहा था इसे भी समझना जरूरी है। लेकिन आखिर में congress की पकड़ और प्रतिष्ठा काजरोलकर के पक्ष में काम कर गई और इसके अलावा नेहरू में ने जो बम्बई में भाषण दिए थे, जो भी वो सब मिलाकर नारायण काजरोलकर के पक्ष में ये सब रहा। अंबेडकर आज़ादी के आंदोलनों में सबसे प्रमुख शख्सियतों में से एक थे और देश में उस ज़माने में उनके जैसा पढ़ा लिखा उस समय शायद ही कोई था। इकोनॉमिक्स से दो डॉक्टरेट की डिग्रियां, एक अमेरिका की कोलंबिया यूनिवर्सिटी से, दूसरी लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से। बाबा साहेब की योग्यता को देखते हुए उन्हें संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन बनाया गया था। हिंदू महासभा का दावा है कि नेहरू ने अंबेडकर को राजनीति की मुख्य धारा में आने नहीं दिया। उनकी हार सुनिश्चित करने के लिए खुद नेहरू ने भी चुनाव प्रचार किया। उन्नीस सौ चौवन में भी नेहरू ने ही दूसरी बार पक्का किया कि वो भंडारा से उपचुनाव न जीतने पाए। डॉक्टर अंबेडकर का उन्नीस सौ छप्पन में निधन हो गया था और सबसे बड़ी जीत रही कम्युनिस्ट नेता की। लेकिन उस चुनाव में एक चौंकाने वाली बात यह थी कि कम्युनिस्ट नेता रवि नारायण रेड्डी, जिन्होंने चुनावों में विस्की का पहला जाम पिया था, उन्होंने सबसे बड़ी जीत दर्ज की। उनकी जीत का अंतर नेहरू की जीत के अंतर से भी ज़्यादा था। ये लोकतंत्र है। सुनते रहिए news point podcast, आपकी आवाज़।